हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए video में। तो दोस्तों आज इस video में हम जानेंगे कि कौन सी बैटरी जो है वो कितना Backup देती है। सपोज दोस्तों अगर आपको डेढ़ सौ एम्पियर की कोई बैटरी परचेस करनी है तो आप ये सोच रहे होंगे कि क्या कि डेढ़ सौ एम्पियर की बैटरी जो है वो कितना टाइम तक Backup दे सकती है, मतलब दोस्तों कितना देर वो हमारे घर का लोड जो है वो चला सकती हैं। तो ये सारा कुछ मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको ये बता दें कि बैटरी अलग-अलग तरह की होती हैं और सभी का Backup जो होता है वो अलग-अलग होता है। सपोज दोस्तों अगर आपके पास डेढ़ सौ एम्पियर का ट्यूबलर बैटरी है तो उसकी, उसका Backup Time जो है अलग होगा, या फिर दोस्तों लिथियम बैटरी अगर डेढ़ सौ एम्पियर का होगा तो उसकी Backup Time जो है वो अलग होगी। तो इस video में दोस्तों हम आपको क्लियर बताएंगे कि कौन सी बैटरी जो है वो कितना Backup देती हैं। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दरअसल दोस्तों ये सवाल आपके मन में तब उठता होगा जब दोस्तों आप बैटरी लेने के बारे में सोचते होंगे, या फिर दोस्तों ऑलरेडी अगर आपके पास डेढ़ सौ एम्पियर की कोई बैटरी है तो आप ये सोच रहे होंगे कि हमारी बैटरी जो है वो कितना Backup देती है। तो ये सारा कुछ दोस्तों आप थ्योरेटिकली पता कर सकते हो, वो भी कैलकुलेशन के माध्यम से। तो इसके लिए दोस्तों आपको ये video पूरा देखना होगा। तो बहुत ही मेहनत से दोस्तों हम ये video बनाए हैं, तो आप सभी से पहले यही रिक्वेस्ट रहेगा कि इस video को तो अभी लाइक ज़रूर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर पहली बार आए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों इस video को हम शुरू करते हैं, आपको बताते हैं कि कौन सी बैटरी जो है वो कितना Backup देती है। सपोज दोस्तों हम सबसे पहले मान के चलते हैं कि अगर हमारे पास डेढ़ सौ एम्पियर की कोई बैटरी है तो वो कितना घंटा जो है वो Backup दे सकती है। तो ये सारा कुछ डिपेंड करता है दोस्तों हमारे घर के लोड के हिसाब से। तो हमारे घर पे कुल कितना लोड है सबसे पहले हमें ये जानना होता है। इस टॉपिक पे दोस्तों हमने ऑलरेडी video भी बना रखा है, लेकिन दोस्तों अगर आप उस video को नहीं देखना चाहते हो तो इस video में ही हम आपको सारा कुछ बताएंगे। सपोज दोस्तों हमारे घर में जो लोड है वो पहले हमें देखना होता है। तो लोड कैसे कैलकुलेट करना होता है सबसे पहले हम आपको ये बता देते हैं। अगर दोस्तों आपके घर में एक सीलिंग पंखा है तो आपका जो सीलिंग पंखा है वो पचास वाट का होगा। इसके बाद दोस्तों आप टीवी तो चलाते ही होंगे तो टीवी भी आपका पचास वाट का होगा। तो सबको दोस्तों प्लस में करते रहना है, जो भी डिवाइस, जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आपके घर में है जिसका आप इस्तेमाल करते हो, ठीक है। इसके बाद आपके पास जो डीटीएच होगा वो पच्चीस वाट का होगा। नौ, नौ वाट का दोस्तों आप दस एलईडी लाइट यूज़ करते होंगे तो आपका टोटल हो गया यहाँ पर दो, तो आपका दोस्तों लाइट्स जो हो गया नब्बे वाट का हो गया। अब यहाँ पर टोटल दो सौ पंद्रह वाट जो हो गया अभी तक आ चुका है। अगर दोस्तों आप एक कूलर भी इस्तेमाल करते हैं तो कूलर सपोज दोस्तों हम मान के चलते हैं पचासी वाट का होगा। तो यहाँ पर सपोज हम मान के चलते हैं कि हमारे घर पे कुल तीन सौ वाट जो है वो लोड है। अगर दोस्तों तीन सौ वाट लोड आप अपनी बैटरी से चलाना चाहते हो तब दोस्तों आप ये सोच रहे होंगे कि हमारे जो, हमारी जो बैटरी है वो कितने देर तक हमारे इन सभी लोड को चला सकती हैं। तो चलिए दोस्तों आगे का कैलकुलेशन हम बताते हैं कि कैसे हमें पता करना होगा। तो जितना भी दोस्तों हमें यहाँ पर लोड निकाले हुए हैं ये सभी को हम वाट में निकाले हुए हैं। तो सबसे पहले हमें इसको कन्वर्ट करना होगा एम्पियर में, तो क्योंकि दोस्तों हमारी बैटरी का जो करंट होता है वो एम्पियर में होता है। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना होगा दोस्तों, हमें तीन सौ वाट का जो लोड है इसको हमें एम्पियर में कन्वर्ट करना होगा। तो एम्पियर में कन्वर्ट करने के लिए दोस्तों फॉर्मूला आता है W by we.
अब डब्ल्यू का मतलब होगा दोस्तों वाट। अब इसको डिवाइड कर देना है वी, मतलब कि दोस्तों वोल्ट से। तो यहाँ पर हमारी बैटरी कितनी कितने वोल्ट की है, 12 वोल्ट की। अगर दोस्तों हम 24 वोल्ट बैटरी इस्तेमाल करते हैं तो हमें 24 से डिवाइड करना होता है, लेकिन दोस्तों हम यहाँ पर एक ही बैटरी के बारे में बात कर रहे हैं जो कि 12 वोल्ट की है। तो यहाँ पर दोस्तों हम 12 वोल्ट से डिवाइड किए हुए हैं, तो यहाँ पर एम्पियर निकल के आ जाता है 25। यहाँ पर दोस्तों 25 एम्पियर निकल के आ जाता है। मतलब दोस्तों हम जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का यहाँ पर नाम रखे थे थोड़ी देर पहले, उन सभी डिवाइस को अगर हम चलाते हैं अपने इन्वर्टर से, अपनी बैटरी से, तो यहाँ पर हर घंटे वो 25 एम्पियर वो कंज्यूम करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा बैटरी कितने एम्पियर की है, 150 एम्पियर की। डिवाइड कर तो 150 से दोस्तों हमें डिवाइड कर देना है 25 से, क्योंकि हर घंटे वो 25 एम्पियर जो है वो कंज्यूम कर रहा है हमारा सारा लोड मिल करके। तो यहाँ पर क्या आता है, टाइमिंग आ जाता है छः घंटा। लेकिन दोस्तों ये छः घंटा क्या सही है कि नहीं सही है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों ये छः घंटा जो है बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि दोस्तों हमारा जो ट्यूबलर बैटरी होता है ये उसकी जो इफिशियंसी होती है वो 90% तक होती है। मतलब कि दोस्तों वो 90% हम उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं, लेकिन 10% हम उसको बिल्कुल भी डिस्चार्ज नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों उसमें भी हमें एक कैलकुलेशन निकालना होगा। यहाँ पर सिक्स इंटू यहाँ पर पॉइंट नाइन करना है, तो यहाँ पर रिजल्ट आता है 5.4 घंटा। मतलब दोस्तों हम एक्चुअल 5.4 घंटा जो है हम अपने लोड को हम अपनी 150 एम्पियर बैटरी से चला सकेंगे। मतलब कि दोस्तों अब यहाँ पर 5.4 घंटा यहाँ पर दिखा रहा है, पॉइंट फोर घंटा जो दिखा रहा है इसको हमें मिनट में चेंज करना होगा। तो यहाँ पर फोर, तो यहाँ पर दोस्तों हमें पॉइंट फोर इंटू यहाँ पर क्या करना है, सिक्सटी से हमें मल्टीप्लाई कर देना है, क्योंकि एक घंटे, क्योंकि दोस्तों एक घंटे में है साठ मिनट होती है, तो यहाँ पर चौबीस मिनट जो है हमारा रिजल्ट निकल के आता है। तो यहाँ पर पाँच घंटा और चौबीस मिनट जो है हम अपना बैकअप चला सकते हैं। वो सारा लोड जो है हम अपने डेढ़ सौ एम्पियर की ट्यूबलर बैटरी से पाँच घंटा चौबीस मिनट जो है लोड चला सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इतना दोस्तों हमें कंफर्म पता चल गया कि हम पाँच घंटा चौबीस मिनट हम चला सकते हैं। वही दोस्तों अगर आपके पास लिथियम बैटरी है तो उसकी इफिशियंसी जो है दोस्तों सत्तर परसेंट होती है, तो उसकी जो कैपेसिटी होगी, उसकी बैकअप जो टाइम होगा वो थोड़ा कम होगा हमारे ट्यूबलर बैटरी से। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। कैलकुलेशन मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। I hope कि दोस्तों कैलकुलेशन के माध्यम से आपको सारा कुछ समझ में आया होगा। इस हिसाब से दोस्तों अगर आपके पास कोई भी बैटरी है, कोई सा भी बैटरी परचेस करने की सोच रहे हो, चाहे सौ एम्पियर की हो या फिर डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, कोई भी बैटरी अगर आप परचेस करते हो तो आप अपने घर के लोड के हिसाब से आप खुद ही Backup Time जो है पता कर सकते हो बड़ी आसानी से। तो I hope कि दोस्तों आपको कैलकुलेशन के माध्यम से सारा कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलें। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।